Hello students, welcome to my channel dynamic math. तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं exercise 4E का क्वेश्चन नंबर 35 के आगे का सॉल्यूशन। 35 तक का सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो सारे वीडियोस को जाकर के आप जरूर देख लीजिएगा। सभी वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 36। ओके, चूँकि इस एक्सरसाइज में जो है, एक्सरसाइज जो ये आपका 4A है, इसमें टोटल जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो 73 है। तो इतना सारे क्वेश्चंस को एक वीडियो में कवर करना इम्पॉसिबल है, इसलिए मैं आपको 5 और 10 क्वेश्चन करके आपको 5 या 10 क्वेश्चन करके मैं आपको सॉल्व करके बता रहा हूँ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 36 को। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। चलिए, ये है आपका क्वेश्चन नंबर 36। जैसे कि मैंने आपको पिछला वीडियो में बताया था, आपको फैक्टराइज करके इसका आंसर लाना है। तो चलिए हम लोग फैक्टराइज करते हैं इसको क्वेश्चन नंबर 36 को। तो देखिए two x square minus x plus one upon eight equal to zero. आपको क्या करना है, ये फ्रैक्शन में है तो सबको फ्रैक्शन में चेंज कर, करना है। तो यहाँ बाय में कुछ नहीं है तो वन लगाएंगे, यहाँ पर भी बाय में कुछ नहीं है तो वन लगाएंगे। अब सबका एलसीएम ले लेते हैं, तो सबका एलसीएम एट हो जाएगा। एट को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट टू जा sixteen x square, sixteen x square minus eight को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे एट एक्स प्लस एट को एट और एट कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा आपका केवल वन। तो यहाँ पर वन लिख लेते हैं, इक्वल टू में जीरो हो जाएगा। अब ये हो गया आपका sixteen x square minus eight x plus one equal to eight को जीरो के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये एट जीरो, एट जो है वो जीरो के साथ मल्टीप्लाई होकर के ये जीरो हो जाएगा। अब ये आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। अब हम लोग इसको फैक्टराइज करते हैं। सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, अब सिक्सटीन को हम लोग फैक्टराइज कर लेते हैं। तो पहले प्राइम फैक्टराइज करते हैं इसको। ए टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर। अब आपको इसको इस तरह से एडजस्ट करना है दो डिजिट में कि दो डिजिट जो आएगा उसको प्लस या माइनस करने पर एट आना चाहिए, और वही दोनों डिजिट को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन भी आना चाहिए। तो टू टू जा फोर और ये टू टू जा फोर, आपका दो डिजिट आ गया। इन दोनों को अगर हम प्लस करते हैं तो एट आएगा, दोनों को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो सिक्सटीन आ जाएगा। तो चलिए हम लोग इसको अरेंज कर लेते हैं। तो फर्स्ट वाले को हम लोग एज it is रहने देते हैं, सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, ये साइन भी एज it is रहेगा। फोर और फोर आया है तो हम लोग यहाँ फोर एक्स और फोर एक्स लिख लेते हैं, ये साइन चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पर माइनस लगाना होगा, minus minus plus, four x और फोर एक्स को प्लस करेंगे तो एट एक्स होगा। लास्ट वाले को एज it is रहने देते हैं, इक्वल टू ज़ीरो। लास्ट वाला हमेशा फर्स्ट और लास्ट हमेशा एज it is रहता है। अब क्या करते हैं, इन दोनों को ब्रैकेट में बंद कर लेते हैं, इन दोनों को ब्रैकेट में बंद कर लेते हैं। तो sixteen x square minus four x ये बंद कर दिए, माइनस ये भी बंद हो जाएगा, four x plus one equal to zero. अब हम लोग यहाँ कॉमन ले लेते हैं, तो फोर एक्स कॉमन लेते हैं, तो अंदर में फोर एक्स बचेगा, क्योंकि फोर एक्स को फोर एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन एक्स स्क्वायर आएगा, माइनस फोर एक्स कॉमन आ चुका है तो यहाँ वन बचेगा, माइनस यहाँ वन कॉमन ले लेते हैं, अंदर में एज it is रह जाएगा four x minus one, plus के जगह माइनस हो जाएगा, क्यों, क्योंकि minus minus plus equal to zero, ये दोनों ब्रैकेट वाला क्या है, सेम आया है, तो दोनों में से किसी एक को उतार लेते हैं, फोर एक्स माइनस वन, दोनों ब्रैकेट वाला जो है वो हमेशा इक्वल ही आना चाहिए। बाहर में कौन है, four x minus one, four x minus one equal to zero, इसको जीरो के इक्वेट कर लेते हैं, four x minus one equal to zero, तो four x is equal to minus one इधर आए तो प्लस वन हो जाएगा, तो x is equal to one और अपॉन में ये फोर आ जाएगा, तो ये हो गया आपका आंसर। अब हम लोग इसको भी जीरो के इक्वेट कर लेते हैं, तो four x minus one equal to zero, तो four x equal to minus में वन इधर आए तो प्लस में वन हो गया, तो x is equal to one upon में ये फोर चलाएगा, तो ये हो गया आपका। तो ये था क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए थर्टी सेवन नंबर में क्या बोला गया है, ten x minus one upon x equal to three. तो ये फ्रैक्शन में है तो बाय में कुछ नहीं है तो वन लगा के इसको भी फ्रैक्शन में चेंज कर लेते हैं पहले। अब हम लोग एलसीएम ले लेते हैं, तो इन दोनों का एलसीएम जो है वो क्या होगा, एक्स होगा। एक्स को टेन एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन एक्स स्क्वायर होगा, माइनस एक्स और एक्स कैंसिल हो जाएगा, वन बचेगा, इक्वल टू में इधर थ्री हो जाएगा। तो ये हो जाएगा ऊपर में आपका एज it is उतार दीजिए, ten x square minus one equal to x को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री एक्स हो जाएगा, तो ये ten x square as it is रहेगा, ये प्लस थ्री एक्स इधर आया तो माइनस थ्री एक्स हो गया, और ये minus one as it is रहेगा, equal to zero. Quadratic equation में चेंज हो गया। अब इसको हम लोग फैक्टराइज करते हैं, यानी मिड टर्म को स्प्लिट करते हैं। तो टेन वन जा टेन, अब टेन को हम लोग प्राइम फैक्टराइज कर लेते हैं, टू फाइव जा टेन। अब देखिए फाइव में टू को माइनस करेंगे, दो डिजिट आपका आ गया, टू फाइव में अगर टू माइनस करते हैं तो थ्री आएगा, और फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन भी आ जाएगा, तो दो डिजिट आपका आ गया, कौन कौन, फाइव और टू। तो इसको अरेंज करके हम लोग लिख लेते हैं। फर्स्ट वाले को एज it is रहने देते हैं, टेन एक्स स्क्वायर, ये साइन भी एज it is रहेगा, बड़ा कौन है, फाइव बड़ा है, तो हम लोग पहले फाइव एक्स लिखेंगे, छोटा जो है वो टू एक्स है। अब यहाँ साइन हम लोग प्लस का लगाएंगे, क्योंकि ये साइन तो चेंज होगा नहीं, तो minus plus minus five x में टू एक्स माइनस करेंगे तो थ्री एक्स होगा, लास्ट वाले पे एज it is रखते हैं, इक्वल टू ज़ीरो। इन दोनों को ब्रैकेट में बंद कर लेंगे, इन दोनों को ब्रैकेट में बंद कर लेते हैं, तो ten x square minus five x plus two x minus one equal to zero. अब क्या करेंगे देखिए, यहाँ पर कॉमन लेंगे तो कॉमन जो है वो फाइव एक्स हो जाएगा, अंदर में बचेगा टू एक्स, चूँकि फाइव एक्स को टू एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन एक्स स्क्वायर होगा, फाइव टू जा ten, x x x square minus five x common आ चुका है तो वन बचेगा यहाँ, प्लस यहाँ वन कॉमन ले लेते हैं तो अंदर में एज it is रह जाएगा two x minus one, plus minus minus होगा इक्वल टू जीरो। दोनों ब्रैकेट वाला सेम है, इसका मतलब सही बना है। Two x minus one bracket वाला जो है टू एक्स माइनस वन दोनों में से किसी एक को लिख लिए, और ब्रैकेट के बाहर में फाइव एक्स प्लस वन है, five x plus one equal to zero. अब इसको जीरो के इक्वेट कर लेते हैं तो two x minus one equal to zero, two x equal to minus one इधर आया तो प्लस वन हो गया, x is equal to one upon में ये टू चलाएगा। ये हो गया आपका एक आंसर। अब क्या करते हैं, इसको भी जीरो के इक्वेट कर लेते हैं, five x plus one equal to zero, तो five x equal to plus one इधर आया माइनस वन हो जाएगा, x is equal to minus one upon में ये फाइव चलाएगा। ये हो गया। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में क्या यहाँ पर बोला गया है, टू अपॉन में x square minus five upon x plus two equal to zero. अब इसको हम लोग फैक्टराइज करेंगे तो सबसे पहले इसको हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन में चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन में अभी नहीं दिख रहा है। तो देखिए ये फ्रैक्शन में, ये भी फ्रैक्शन में, तो इसको भी फ्रैक्शन में चेंज कर लेते हैं। बाय में कुछ नहीं है तो वन लगाते हैं। अब सबका एलसीएम ले लेते हैं, तो एलसीएम जो है वो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर जो है वो कैंसिल हो जाएगा तो केवल टू बचेगा। ये एक्स स्क्वायर से ये एक्स स्क्वायर कैंसिल, ऊपर में केवल टू बचेगा। माइनस देखिए एक्स स्क्वायर और एक्स को डिवाइड करेंगे तो यहाँ एक्स स्क्वायर का मतलब दो गो एक्स है और यहाँ एक्स है तो केवल एक एक्स है। तो यहाँ दो गो का एक्स है तो एक गो एक्स इधर और एक एक्स इधर कट गया तो एक एक्स बच गया। तो जो एक्स बचा है उसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव एक्स हो जाएगा। अब प्लस एक्स स्क्वायर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर होगा, इक्वल टू में इधर जीरो हो जाएगा। अब इसको हम लोग एज it is अभी रह ले-, रख देते हैं, टू माइनस में five x plus two x square equal to x square को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा। अब इसको हम लोग अरेंज कर लेते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन में। तो रूल क्या होता है, सबसे पहले हम लोग स्क्वायर वाले को लिखेंगे, लिखेंगे जिसका पावर हाईएस्ट होता है, तो टू एक्स स्क्वायर, फिर ये माइनस फाइव एक्स को लिखेंगे और ये यहाँ कुछ नहीं तो प्लस है, plus two equal to zero. पहले इसको लिखें, फिर इसको लिखें, फिर इसको लिखें। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन में चेंज हो गया, मतलब a x square plus five x plus c equal to zero होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब इसको हम लोग फैक्टराइज करते हैं, तो फैक्टराइज कैसे होगा देखिए, टू टू जा फोर, अब फोर को हम लोग प्राइम फैक्टराइज कर लेते हैं, तो फोर वन जा फोर। तो देखिए फोर को वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर होगा, और फोर और वन को अगर हम प्लस करते हैं तो फाइव आएगा, दोनों आ रहे हैं तो दो डिजिट हमको मिल गया। इसको अरेंज कर लेते हैं। फर्स्ट वाले को एज it is रखते हैं टू एक्स स्क्वायर, ये साइन भी एज it is रहेगा, बड़ा जो है दोनों में फोर है, फोर एक्स और छोटा जो है वन है तो यहाँ वन एक्स लिखते हैं, वन एक्स, वन को शो नहीं किया जाता है, वो हाइड होता है। साइन यहाँ माइनस का लगाएंगे, minus minus plus, four x और एक्स को प्लस करेंगे तो फाइव एक्स होगा। लास्ट वाले को हम लोग एज it is रखते हैं, इक्वल टू जीरो। इन दोनों को ब्रैकेट में बंद कर लेते हैं, इन दोनों को ब्रैकेट में बंद कर लेते हैं। तो two x square minus four x minus x plus two equal to zero. अब यहाँ पर हम लोग कॉमन ले लेते हैं टू एक्स को, तो टू एक्स को अगर हम कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, अंदर में केवल एक्स बचेगा। टू एक्स को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर होगा, माइनस यहाँ टू हो जाएगा, टू एक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर एक्स माइनस यहाँ वन कॉमन ले लेते हैं तो अंदर में एज it is रहेगा, केवल साइन चेंज हो जाएगा चूँकि माइनस माइनस प्लस होगा, इक्वल टू ज़ीरो। दोनों ब्रैकेट वाला सेम है, दोनों में से किसी एक को उतार लेते हैं। बाहर में टू एक्स माइनस वन है इक्वल टू ज़ीरो। अब इसको जीरो के इक्वेट कर लेते हैं, तो इसको जीरो के इक्वेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, x minus two equal to zero, तो एक्स इज इक्वल टू ये माइनस टू इधर आया तो प्लस टू हो जाएगा। ये हो गया एक आंसर आपका। इसको भी जीरो के इक्वेट कर लेते हैं, तो इसको जीरो के इक्वेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, two x minus one equal to zero, two x equal to minus में वन इधर आया तो प्लस में वन हो गया, तो x is equal to one और ये टू जो है वो नीचे चला आएगा। ये हो गया आपका आंसर। तो देखिए थर्टी नाइन में यहाँ पर क्या है क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सीबीएसई में यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो two x square plus a x minus a square, ध्यान से देखिएगा इसको, स्किप बिल्कुल नहीं कीजिएगा। तो इसको हमको क्या करना है, फैक्टराइज करना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं, या फिर देखिए कॉमन सेंस आपको यहाँ पर लगाना है, आपको मिड टर्म को स्प्लिट करना है। तो देखिए टू एक्स स्क्वायर फर्स्ट वाले को तो हम लोग एज it is रखते हैं, ये साइन को भी एज it is रहने देते हैं। अब आपको देखिए यहाँ पर टू ए एक्स में माइनस करेंगे ए एक्स, देखिए टू ए एक्स में ए एक्स को माइनस करेंगे तो ए एक्स होगा, लास्ट वाले को हम लोग एज it is रखते हैं, यानी कि इसको इसके साथ माइनस करेंगे तो ए एक्स आएगा, टू ए एक्स में ए एक्स को माइनस करेंगे तो ए एक्स आएगा, और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, two x square a square आएगा। इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स स्क्वायर को ए स्क्वायर के साथ तो two x square a square आएगा। इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आना चाहिए ना, तो देखिए इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके टू ए एक्स को ए एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो two x square a square आएगा, एक्स और एक्स एक्स स्क्वायर और ये ए और ये ए, ए स्क्वायर आएगा, यानी इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो two x square a square आएगा, इसको इसके साथ माइनस करेंगे तो ये आएगा। अब इन दोनों को ब्रैकेट में बंद कर लेते हैं, इन दोनों को ब्रैकेट में बंद कर लेते हैं, तो two x square plus two a X minus a x minus a square equal to zero, यहाँ पर भी इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा। अब हम लोग यहाँ पर कॉमन ले लेते हैं, तो कॉमन क्या आएगा यहाँ पर देखिए टू एक्स को कॉमन ले लेते हैं तो अंदर में क्या बचेगा, केवल एक्स बचेगा, प्लस टू एक्स कॉमन आ चुका है तो ए बचेगा, माइनस हम लोग यहाँ पर ए को कॉमन ले लेते हैं तो अंदर में एक्स बचेगा, यहाँ प्लस हो जाएगा चूँकि माइनस प्लस माइनस होता है, ए कॉमन आ चुका है, ए स्क्वायर का मतलब यहाँ नंबर ऑफ ए कितना है, दो है, दो में से एक ए निकल गया तो एक ए बचेगा इक्वल टू ज़ीरो। अब ये दोनों ब्रैकेट वाला सेम है, दोनों में से किसी एक को उतार लेते हैं, एक्स प्लस ए और ब्रैकेट के बाहर में टू एक्स माइनस ए है, two x minus a equal to zero. अब इसको ज़ीरो के इक्वेट कर लेते हैं तो x plus a equal to zero, तो x is equal to plus में ए, इधर आए तो माइनस में ए हो गया, तो ये आपका आंसर है। अब क्या करेंगे, इसको जीरो के इक्वेट कर लेते हैं, two x minus a equal to zero, तो टू एक्स इक्वल टू minus में ए, इधर आए तो प्लस में ए हो गया, तो x is equal to a और ये टू जो है वो नीचे चला आएगा। ये हो गया आपका आंसर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी में यहाँ पर क्या बोला गया है, four x square plus four b x minus a square minus b square equal to zero. ये सीबीएसई का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चूँकि 40 के आगे अब मैं जो आपको बताऊंगा क्वेश्चन नंबर 50 तक का सॉल्यूशन, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको ध्यान से जरूर देखिएगा। हो सकता है कि आपका बोर्ड एग्जाम में 40 और 50 के बीच में से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछ दें, इसलिए आप इस क्वेश्चन को जरूर देखिएगा वीडियो को बिना स्किप किए, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है 40 से 50 तक का काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए 40 में यहाँ पर क्या बोला गया है, four x square plus four b x minus a square minus b square. तो सबसे पहले इसको हम लोग एक बार सॉल्व करते हैं। तो ये हो गया आपका four x square plus four b x. अब देखिए हम ब्रैकेट को ओपन कर रहे हैं तो ये minus a square minus minus plus b square equal to zero हो जाएगा, माइनस ए स्क्वायर और minus minus plus b square, ये हो गया। अब क्या करेंगे देखिए, ये हो गया आपका फोर एक्स स्क्वायर प्लस ये है आपका फोर बी एक्स। अब देखिए यहाँ पर हम लोग ये जो प्लस बी स्क्वायर है आपका, यहाँ पर आपको दिख रहेगा ये प्लस, ये प्लस को ले लेते हैं इधर और अंदर में हम लोग लिख लेते हैं बी स्क्वायर और माइनस में ये ए स्क्वायर, यानी ये प्लस इधर कर दिए और बी स्क्वायर इधर और माइनस ए स्क्वायर इधर कर दिए, इसको ब्रैकेट में बंद कर दिए, इक्वल टू ज़ीरो। अब क्या करेंगे, इसको हमको फैक्टराइज करना है। तो फैक्टराइज कैसे करते हैं, जैसे कि हर एक क्वेश्चन में करते हैं वैसे ही इसको भी करना है, बट थोड़ा सा अलग होगा, बट कंसेप्ट वही है जो मैंने आपको हर एक क्वेश्चन में बताया है फैक्टराइजेशन का। तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये पूरे के साथ, ये ए एक्स स्क्वायर है, ये बी एक्स है और ये सी है, तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं। तो b square minus a square को फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या बोले हम, ध्यान रखिएगा, b square minus a square को हम फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, अगर हम क्या करेंगे, b square minus a square को मल्टीप्लाई करेंगे फोर के साथ। तो देखिए मैं आपको रफ में करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने आपको क्या बोला, b square minus a square को मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, फोर के साथ। अब इसको इस तरह से हम आ, दो डिजिट में इस तरह से लाएंगे, दो संख्या, कि आपको प्लस या माइनस करने पर आपका जो मिड टर्म में है वो आना चाहिए और दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आना चाहिए। तो देखिए फोर को अगर हम बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, या फिर देखिए b square minus a square को हम लोग पुट कर, इसको हम लोग इस फॉर्मूले में सेट कर सकते हैं a square minus b square के फॉर्मूले में। तो a square minus b square का फॉर्मूला क्या होता है, a minus b into a plus b. तो b square minus a square का मतलब हो गया b minus a into b plus a होगा, और इंटू में फोर को हम लोग लिख सकते हैं टू इंटू टू। अब इस टू को हम लोग इसके साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं और इस टू को हम लोग इसके साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इस टू को हम लोग इसके साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो two b minus two a होगा, और इस टू को हम लोग इसके साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या हो जाएगा ये two b plus two a. अब इन दोनों को हम क्या करते हैं, यहाँ पर प्लस करते हैं, ये दो डिजिट आपके पास आ गया। अब इन दोनों को हम प्लस करके देख रहे हैं क्या आता है, तो two b minus two a में प्लस कर रहे हैं इसको two b plus two a को, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर देखिए माइनस टू ए और प्लस टू ए कट गया, तो क्या बचा टू बी और plus two b four b, यानी कि फोर बी आ गया। ये दोनों को हम अगर प्लस किए हैं तो कितना आ गया, फोर बी आ गया। आपको लाना क्या था, ये जो मिड टर्म में आपका क्या है फोर बी है, ये आपको फोर बी लाना था तो फोर बी आ गया, यानी आपका मिड टर्म दो निकल गया। कौन निकला, ये two b minus two a, two b plus two a. तो देखिए सबसे पहले हम लोग इसको अरेंज करते हैं। तो फर्स्ट वाले को क्या करते हैं हम लोग एज it is रहने देते हैं, तो फर्स्ट वाले को हम लोग एज it is रहने देते हैं। फोर एक्स स्क्वायर प्लस ये हो गया। अब देखिए आपका ये जो आपका फोर बी एक्स आया है इसके प्लस पे हम क्या लिख सकते हैं, इसके प्लस पे हम लोग लिख सकते हैं इसको two b minus two a और plus two b plus two a, चूँकि इन दोनों को हम प्लस किए हैं तभी तो फोर बी आया है, तो यानी कि इतना और प्लस इतना, इतना प्लस इतना लिख सकते हैं। चलिए हम लोग लिख लेते हैं इसको। तो क्या लिखेंगे, देखिए ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बड़ा वाला एक ब्रैकेट लगा लेते हैं। अब क्या लिखेंगे, two b minus two a में हम क्या किए थे, प्लस किए थे, किसको, two b plus two a को। इन दोनों को प्लस किए तभी तो फोर बी आया, तो इन दोनों को हम प्लस करेंगे तो फोर बी आएगा। Minus two a minus two a तो cut, sorry minus two a plus two a cut जाएगा, तो टू बी और टू बी क्या हो जाएगा, फोर बी।
फोर बी के, देखिएगा ध्यान दीजिएगा, ये केवल फोर बी के प्लेस पे हम इसको लिखे हैं और ये एक्स बचा हुआ है अभी, तो एक्स को हम लोग ऐसे ही रहने देते हैं एज इट इज़, और लास्ट वाले को हम लोग क्या करते हैं, एज इट इज़ रहने देते हैं, plus b square minus a square, b square minus a square equal to zero, ये होगा। अब हम लोग इसको देखिए आगे सॉल्व करते हैं, तो फर्स्ट वाला एज इट इज़ रहने देते हैं अभी, फोर एक्स स्क्वायर प्लस, अब क्या करेंगे ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, ये जो two b minus two a है इसको एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये two b minus two a को हम लोग एक्स, ये जो एक्स है इसके साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा एक्स प्लस, इसको भी हम लोग एक्स के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो two b plus two a into में ये एक्स, ये हो गया, ब्रैकेट बड़ा वाला लगा दिए, प्लस अब इसको हम लोग लिख सकते हैं a square minus b square के फॉर्मूले पे, b minus a into b plus a equal to zero, ये हो गया। अब क्या करेंगे देखिए यहाँ पर ब्रैकेट को ओपन कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा four x square plus, bracket को ओपन करेंगे तो क्या हो जाएगा ये आपका two b minus two a into में ये एक्स प्लस ये भी होगा आपका क्या, two b plus two a into में एक्स, ब्रैकेट ओपन कर दिए, प्लस और ये एज इट इज़ रहेगा b minus a into b plus a equal to zero. अब ये एज इट इज़ रहने देते हैं अभी फोर एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ टू को कॉमन ले लेते हैं तो अंदर में क्या बचेगा, बी टू को कॉमन ले लिए यहाँ पर तो बी माइनस ए बचा, बी माइनस ए, टू और टू कॉमन आ गया तो बी माइनस ए बचा यहाँ, इंटू में क्या है एक्स है, प्लस यहाँ पर भी टू को हम लोग कॉमन ले लेते हैं तो अंदर में बी प्लस ए बचेगा, बी प्लस ए इंटू में एक्स प्लस लास्ट वाला एज इट इज़ रहने देते हैं, b minus a into b plus a equal to में जीरो रहने देते हैं। अब क्या करेंगे ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, अब देखिए फर्स्ट वाले को हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर, या फिर यहाँ पर इन दोनों में हम लोग क्या करते हैं, इन दोनों में कॉमन लेते हैं। ये जो आपका ये, ये यहाँ तक दिख रहा है इसमें हम कॉमन लेते हैं, तो टू एक्स को हम लोग यहाँ कॉमन ले लेते हैं। ओके, तो टू एक्स को अगर हम कॉमन लेते हैं तो अंदर में क्या बचेगा, टू एक्स बचेगा। टू एक्स को टू एक्स से इंटू करेंगे तो फोर एक्स स्क्वायर होगा, प्लस टू तो कॉमन आ चुका है तो अंदर में क्या बचेगा, बी माइनस ए बचेगा, एक्स कॉमन आ चुका है, ये हो गया प्लस। अभी इस, इसमें से हम कॉमन लेते हैं तो b plus a, b plus a दोनों जगह है, तो बी प्लस ए को हम लोग कॉमन ले लेते हैं, बी प्लस ए, तो b plus ए कॉमन आ गया तो क्या बचा अंदर में, ये टू और एक्स बचा। B plus ए जो है और b plus ए कॉमन आ गया तो टू एक्स बचा, तो यहाँ टू एक्स लिख लेते हैं, प्लस ये प्लस है यहाँ, plus two b plus a common आ चुका है तो b minus ए बचा, b minus a equal to zero. अब देखिए ये ब्रैकेट वाला और ये ब्रैकेट वाला दोनों सेम है, two x plus b minus a, two x plus b minus a, मतलब सही है ये। दोनों ब्रैकेट वाला अगर आपका सेम आया तो सही होगा और नहीं आया तो फिर गलत होता। तो दोनों ब्रैकेट वाला मेरा क्या आया है, सही आया है। अब ब्रैकेट के बाहर में ये है और ये है, तो पहले हम लोग ब्रैकेट के अंदर वाला दोनों सेम है, दोनों में से किसी एक को लिख लेते हैं। तो ये हो जाएगा आपका ब्रैकेट के अंदर में two x plus b minus a, ये हो गया। और ब्रैकेट के बाहर में कौन है, two x plus b plus a, b plus a equal to zero. अब इसको जीरो के इक्वेट कर देते हैं, उसके बाद इसको भी जीरो के इक्वेट कर देते हैं। तो ये हो जाएगा आपका two x plus b minus a equal to zero. तो हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ, टू एक्स इक्वल टू, अब देखिए b minus ए किस में है, प्लस में है, तो b minus ए इधर आएगा तो किस में हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। B minus ए किस में है, प्लस में है, तो इधर आएगा तो b minus ए इधर आएगा इक्वल टू किधर, तो क्या हो जाएगा, ये माइनस में हो जाएगा। अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए x is equal to ये माइनस और b minus ए और ये टू नीचे चला आएगा, ये आपका आंसर हो गया। आप चाहे तो इसको इस तरह भी सॉल्व कर सकते हैं और करके, ये x equal to आपका आंसर यहाँ पर हो गया। आप चाहे तो आगे और भी सॉल्व कर सकते हैं। तो ये ब्रैकेट को हम ओपन कर देते हैं, तो माइनस बी और minus minus plus a upon में टू, ये हो गया आंसर। आप चाहे तो और भी सॉल्व कर सकते हैं और करके, x is equal to plus a को पहले लिख दीजिए और माइनस बी को इधर लिख दीजिए और टू प्लस ए, यहाँ कुछ नहीं तो प्लस है, तो प्लस ए और ये माइनस बी, ये भी आंसर आप कर सकते हैं, वो आप पर डिपेंड है। मार्क्स आपको सेम मिलेगा यहाँ पर ही, तो आप चाहे तो इधर सॉल्व कर सकते हैं और करके। अब इसको भी जीरो के इक्वेट हम लोग कर लेते हैं, तो two x plus b plus a equal to zero, तो two x b plus a किस में है, प्लस में, तो बी प्लस ए इधर आएगा तो किसमें हो जाएगा, माइनस में, तो x is equal to minus b plus a, ये एज it is रहने दिया, ये टू नीचे चला आएगा, ये आंसर हो गया। आप चाहे तो आगे और भी सॉल्व कर सकते हैं इसको, x bracket को ओपन कर दीजिए तो minus b minus plus minus a upon में ये टू, इसको आंसर कर सकते हैं। आप चाहे तो और भी सॉल्व कर सकते हैं आगे इस तरह से, x is equal to ये माइनस ए को पहले लिख दीजिए और माइनस बी इधर कर दीजिए अपॉन में टू, ये हो गया आंसर। आप चाहे तो यहाँ माइनस को कॉमन भी ले सकते हैं और करके x is equal to minus अंदर में क्या बचेगा ए प्लस बी अपॉन में ये टू, ये आपका आंसर हो गया। आप चाहे कोई भी आंसर कर सकते हैं, इसको, इसको, इसको या फिर इसको, आपका मार्क्स सेम मिलेगा। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी। तो I hope कि आपके ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसी तरह का बहुत सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं अब आगे वाले वीडियो में बताऊंगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.